हेलो दोस्तों दोस्तों अपने स्कूल के दिनों में मैंने गांधी जी की बायोग्राफी पढ़ी थी। उसमें लिखी हुई एक घटना मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। दोस्तों, गांधी जी के आश्रम में एक बार एक औरत अपने छोटे से बेटे को लेकर आई और उसने गांधी जी से विनती की कि गांधी जी इसे समझाइए कि ये गुड़ बहुत ज़्यादा मात्रा में खाता है। तो गांधी जी ने उसे आठ दिन बाद आने को कहा। आठ दिन बाद वो औरत वापस आई तो गांधी जी ने बड़े प्यार से उस बच्चे को समझाया कि बेटा, गुड़ बहुत अच्छी चीज़ है, फ़ायदेमंद चीज़ है, लेकिन फिर भी उसे सही मात्रा में खाना चाहिए। तब वो बच्चा बहुत आराम से गांधी जी की बात समझकर उसे मान गया। तब उस औरत ने गांधी जी से आठ दिन बाद बुलाने का कारण पूछा। गांधी जी ने उस औरत को समझाया कि आठ दिन पहले तक मैं भी गुड़ बहुत ज़्यादा मात्रा में खाता था और उन आठ दिनों में पहले मैंने खुद को संयमित कर, करके अपनी ज़्यादा गुड़ खाने की आदत पर काबू पाया, ताकि जो बात मैं दूसरे को समझाना चाहता हूँ, पहले मैं उस बात को खुद धारण करूँ, तभी मेरी बात असर करेगी। तो दोस्तों, इस घटना को सुनाने के पीछे मेरा भी यही उद्देश्य है कि यदि हम किसी को कोई भी सलाह देते हैं तो हमारी भी कथनी और करनी एक होनी चाहिए, यानी कि हमारी भी इंटीग्रिटी होनी चाहिए, उस बात में हमारी भी धारणा होनी चाहिए। हम भी उस बात को अगर इम्प्लीमेंट करते हैं, तभी हम दूसरे को भी उस बात को समझाने का हक रखते हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं।